अग्री मंत्रिय में शहा अगले हपते बिहार आ रहे हैं लेकिन उनके दोरे से पहले एक बार फिर बिहार को विशे सराज का दर्जा देने की मांग उठने लगी है जेडियू के ललन सिंग ने कहा है कि बिहार को किसी भी हालत में विशे सराज का दर्जा चाहिए उन्होंने कहा कि अगर बिहार को विशेसराज का दरजा मिलेगा तो बिहार और तरक्की करेगा बता दे कि बार बार विशेसराज के दरजे की मांग करने के बाद भी बीचे पेस पर खुल कर अपनी बात रखती आई है विषेस राजी की मांग को लेकर हारा की पहले भी सियासत होती रही है लेकिन इस बार आमें शहा के दोरे से पहले इस मांग पर अब सियासत शुरू हो चुके है बिहार को विषेस राजी का दर्जा क्यों मांगते हैं हम हम विहार को विशेश राजे का दर्जा इसलिए मांगते हैं जगर विहार को विशेश राजे का दर्जा मिलेगा तो विहार उन्मत्ती करेगा विहार प्रगत्ती करेगा विहार में विरोजगारी की समुझ से अदूर होगी आज बिहार में कोई रोज़दार लगाने के लिए चाहिए ललन सिंग जी ने जो मुद्दा उठाया है बिहार को विशीस राज का दर्जाय मिलने का यह बेल्कुल सही उठाया है मैं इसको इन साधारन शब्दों में समझाना चाहूँगे कि जिस तरीके से केंद्र सरकार ने एक यूजना चला रखी है उन बच्चों के लिए जो की पढ़ने में काफी तेज हैं लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर हैं तो उनको केंद्र यूजनाओं की तहत उनको आर्थिक मिलता है दूसरी तरफ जो विशेश राज का दर्जा बर्सों से लेकर के बैटे हुए हैं उन सब की देखनी के जुरत है जिसमें असाम आता है मशल पर्देश है जिनका गरिवी कम हो चुकी है जब बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार पे उनके सहयोगी दलू और विपक्ष का दबाव बढ़ता है बिहार की गिर्ती कानून विवस्था को ले करके सरकार में व्याप्त भ्रस्टाचार को ले करके एक विशेश जाती के संरक्षन को ले करके तब तब जदियू के बड़े नेता नितीश कुमार जी के सिपाह सलार विशेश राज और जातीय चनगन्ना जैसे मुद्दे उठाते हैं पुद्री अमित साजी का विहाब दोरा है तो आखिर ये इसे सराज का दर्जा जेडी यू किससे मांग रही है ये बात समझ में नहीं आ रही है मुझापटपुर से सांसाद आप